पाली जिला भारत के राजस्थान आज का एक जिला है जिला मुख्याल है पाली से अर्मिस्तित है यह जोद्पू डिविजन के अंदर गदाता है अगर हम जनसंख्या की बात करें तो 2011 की जन्गना के अनुसार पाली जिले के जनसंख्या करी 20,37,572 थी पाली जिले में भारे 1 पूर्सों पर 987 महिलाओं का लिंगन रुपाद है अगर हम छेत्रफल की बात करें तो पाली जिला 12,387 वर किलोमीटर के छेत्रफल में फैला हुए है जिला पाली, नागाओर, अजमेर, राजसमंद, उदैपूर, सिरोही, बाड़मेर और जोदपूर जिलों से अपनी सिम जिले को 10 सबडिविजन और 10 तसीले में बाटा गया है, सोजत मारवाट जंक्सन, जैतारन, राइपूर, सुमेरपूर, बाली, बाली, रोहट, रानी और देशुरी जिले की तसीले हैं, बाली जिले के अंतरगत 1030 गाउं और 320 ग्राम पैचाते आती हैं, अगर हम सिक्छा की बात करें तो जिले की साक्षातादर 13.23 परतिसत हैं, सेंट्पॉल सिर्य सेकेंडरी स्कूल, इम्यानुवल मिसन सिर्य सेकेंडरी स्कूल, सेंट्रल अकाडमी, MS कवर इंटरनेशनल स्कूल, वन्दे मातरमी स्कूल, अम्भूजा पबलिक स्कूल, बियार भीला पबलिक जिले के कुछ बैतुरीं, एजुकेशन इस्टूट्स हैं, अर्थवयस्ता की बात करें तो जिले की अर्थवयस्ता मोख्य रूप से किसे पर निर्बर है, यह हूँ जो, दाल, गन्ना, तिलहन और कपास के खेती यहाँ प्रचूर मातरा में की जाती है, भाली अपने कपड मिल है जिसका नहीं महाराज स्री उम्वेद मिल से यह राज्थान की सबसे बड़ी कपास मिल है जिले में दो बड़े बांध भी हैं जवाई बांध और सर्दा समंध बांध अगर हम रुचे के स्थानों के बारे हम बात करें तो रनकपूर, जैन मंदीर, स्री राता महाविर जैन तीर्थ, स्री नौलखा पासोनाथ जैन मंदीर, जवाई बांध, परसूराम महादेव मंदीर, ओम बनना मंदीर, महादेव मंदीर, लवाजी महराज का मंदीर, जादन अगर हमें आतायाद की बात करें तो जिले का प्रमुक रेल्वे स्टेशन है तो राजस्थान के प्रमुक सहरों से काफी अच्छी तरह से जुला हुआ है प्रमुक रेल्वे स्टेशन है तरह से जुला हुआ है बात करें खर से जुला है उड़ाइब नुकाल